नमस्कार दोस्तो आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ जुरिया होने के कारड़ दोस्तो हमारी कुछ गलत आज़ते के वज़े से हमारे चेहरे पर जुर्या और आखों के नीचे काला घेरा चेहरे पर लचीला पन आने लगता है तो दोस्तो इस वीडियो को दिखना सुरू हो जाता है आम तोर पर 35 साल के उम्र के बाद जुरियां आखों के नीचे काले घेरे गहरी लकीरे और तुचा में धीलापन आना सुरू हो जाता है लेकिन आजकर लड़कियों में यह समस्या कम उम्र में दिखाई देने लगती है इसके लिए इसके कारण आप पर जुरियां भी पढ़ने लगती है आज हम आपको ऐसी ही कुछ गलत आदसों के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे समय से पहले ही जुरियां पढ़ने लगती है तो नमबर एक दुमरपान दुमरपान सराप का सेवन सेहत के लिए बहुत ही आनिकारक होता है लेकिन क्या आप जानती है कि इसका सेवन चेहरे पर जुरियां का काड़ बनता है सिगरेट ऐसे एंजाइम का को एक्टिव करता है जिससे से चेहरे और सरीर पर जुरियां पढ़ने लगती है और अपनी उमर से ज्यादा बड़े दिखाई देने लगते हैं दोस्तों नमबर दो है कैलो कैलोरी कम लेना क्योंकि दोस्तों हम जैसे जैसे उम्र बढ़ती रहती है उस अनुसार हमारी कैलोरी लेने की च्छमता कम हो जाती है जिससे हमारे चेहरे पर चमक कम होने लगते हैं लेकिन चेहरे पर चमक बनाये रखने के लिए आपको कैलोरी अधिक मातरा में लेना चाहि दोस्तों नमबर तीन है मानसिक तनाव और के स्ट्रेस के चलते आप मानसिक तनाव का सिकार हो जाते हैं जो कि आपको समय से पहले ही बूढ़ा बना देता है टेंशन फिरी रहने से आपका मस्तिस्क आपको युवा बनाए रखता है इसलिए अगर आप भी ज्यादा खुस और टेंशन फिरी रहेंगे तो जुरियां आप से लंबे समय तक दूर रहेगी नमबर चार है पूरी नीदना लेना हाँ दोस्तों पूरी नीदना लेने से भी जुरियों का बहुत बड़ा कारण है काम के चकर में आज कल हर कोई अपनी नीद पूरी नहीं कर पाता है लेकिन क् आपको पता है हर व्यक्ति के लिए कम से कम साथ से आठ घंटे की नीद बहुत जरूरी है अधूरी नीद से ना सिर्फ आप मोटापे का सिकार होते हैं बलकि इसे चेहरे पर जुरियां आख के नीचे काले घेरे और तोचा में धीला पन भी आ जाती है तो दोस्तों आप भर साथ साथ तोचा पर भी बुरा असर डालता है इसे से आप समय से पहले ही जुरियां और आखों के नीचे काले घेरे का सिकार हो जाते हैं जो कि आपको समय से पहले ही बूढ़ा दिखाने लगता है